कि वो लैग करने लगता है कुछ दिनों के बाद। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने किसी भी कंपनी का बेस मॉडल गाड़ी लिया।
तो गाइस कॉस्टिंग की बात कर ले तो ये stereo मुझे पड़ी है।
मैंने खुद नहीं सोचा था कि ये इतना ज़्यादा फास्ट हो। बहुत से लोग क्या गलती करते हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। कि हॉटस्पॉट ऑन ही किया था और ये कनेक्ट तो स्वागत है आपका मेरे youtube चैनल अभी गैरेज में।
भी हो।
आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो आपकी न्यू गाड़ी लेने का मजा को किरकिरा भी कर सकता है, उसको डबल भी कर सकता है। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, वीडियो लास्ट तक आप जरूर देखना, आपको समझ में आ जाएगा। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिन्होंने किसी भी कंपनी का बेस मॉडल गाड़ी लिया है। जैसे किसी ने महिंद्रा स्कॉर्पियो का बेस मॉडल ले लिया है, किसी ने मारुति सुजुकी बलेनो का बेस मॉडल लिया है, किसी ने ब्रेजा का बेस मॉडल लिया है, जैसे मैंने भी ब्रेजा का बेस मॉडल लिया है। तो जिन्होंने भी बेस मॉडल लिया है, आप इस वीडियो को ज़रूर देखना, तभी आपकी गाड़ी लेने का जो मज़ा है वो डबल होगा, नहीं तो गाड़ी लेने का पूरा मज़ा किरकिरा हो जाएगा और जब भी आप गाड़ी में बैठोगे आपका मूड ऑफ हो जाएगा। मैं ये क्यों बोल रहा हूँ अभी आपको समझ में आ जाएगा। सबसे पहले तो आप ये जानते हो कि जो भी बेस मॉडल गाड़ी है उसमें आपको कोई भी stereo वगैरह, music system वगैरह नहीं मिलता है। तो music system वगैरह नहीं मिलता है तो इसके लिए आप क्या करते हो कि आप मार्केट जाते हो। हंड्रेड में से नाइन्टी नाइन लोग मार्केट जाते हैं और मार्केट से ही stereo वगैरह लगाते हैं, क्योंकि सभी को पता है कि वहाँ सस्ता मिलता है। ठीक है, ये बात सही है कि वहाँ सस्ता मिलता है। तो अब मैं आपको बता दूं कि मैंने भी stereo बाहर से लगाया है और बाहर से मैंने ऐसा नहीं कि बस दुकान गया और दुकान जाने के बाद किसी को, दुकान वाले को बोला कि भैया जो भी stereo सही है लगा दो। नहीं, बहुत से लोग क्या गलती करते हैं वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। गाड़ी तो ले लेते हैं, गाड़ी लेते समय आप ज़रूर टेस्ट ड्राइव लेते हो। ऐसा नहीं कि शोरूम गए और जो भी गाड़ी अच्छा लगा कि ये गाड़ी दे दो, आप ऐसा नहीं करते हो। आप प्रॉपरली उसका टेस्ट ड्राइव लेते हो, आपको अच्छा लगता है तो लेते हो, नहीं लगता है तो नहीं लेते हो। तो आपको जो stereo है इसमें भी वही करना है। लेकिन क्या है मार्केट में कि ऐसा कोई सिस्टम ही अवेलेबल नहीं है कि जो आपको पहले टेस्ट करके दिखाए कि हाँ stereo जो है उसका टच कैसा है, उसमें क्या कनेक्टिविटी है, कैसा वो स्मूथ काम करता है या नहीं करता, ऐसा कोई ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। मैं भी गया था लगाने, कोई ऑप्शन ऐसा अवेलेबल नहीं था, लेकिन मैं जो चीज़ लगाया हूँ बहुत अच्छी चीज़ लगाया हूँ और मैं आपको बोलूँगा आपको भी यही चीज़ लगाना चाहिए जो कि मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। तो बहुत से लोग क्या करते हैं, stereo लगाने में दुकान चले जाते हैं और लगवा लेते हैं। लगवाने के बाद क्या होता है कि उनका stereo जो है लैग करने लगता है, अच्छा स्मूथ काम नहीं करता है। तो फिर उनको क्या होता है, जब भी गाड़ी में बैठेंगे उनका मूड ऑफ हो जाता है कि यार गाड़ी न्यू गाड़ी लिए है और stereo ऐसा है, अब कुछ गाना बजाना चाह रहे तो वो बज ही नहीं रहा या लैग कर रहा या तो फिर उसका टच जो है स्मूथ काम नहीं कर रहा। तो ये सब दिक्कत होती है। तो आपको क्या करना है, बस ये वीडियो देखना है। तो जैसे मैंने न्यू गाड़ी ली है, मैंने क्या किया है कि stereo जो लगाया है वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। मैंने जो stereo लगाया है वो है blaupunkt का, आप यहाँ देख सकते हो। ठीक है, अब ये मैंने stereo क्यों लगवाया blaupunkt का, ये मैं आपको भी वो भी बताऊंगा।
उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जब भी आप न्यू गाड़ी लोगे ना, तो आपके गाड़ी का जो मेन पार्ट है, गाड़ी जैसे आप यहाँ मैं ड्राइव करूँगा, जब भी आप गाड़ी में बैठते हो तो यहाँ से ड्राइव करोगे तो सबसे सामने आपको क्या दिखता है, आपका stereo ही दिखता है, ठीक है। अब stereo दिखता है, कहीं भी आप लॉन्ग ड्राइव में जा रहे हो, आप ज़रूर चाहोगे कि कुछ म्यूज़िक बजा ले, जो भी आपका फेवरेट म्यूज़िक है वो बजा ले। अगर आपने ऐसा stereo लगाया है जो कि लैग कर रहा है, टच नहीं काम कर रहा है, कनेक्टिविटी जो है bluetooth से आप कनेक्ट कर रहे हो अपने स्मार्टफोन को और इस stereo को, तो अगर वो कनेक्ट नहीं हो रहा है तो आपका मूड ऑफ होगा, फिर आपको गाड़ी धीरे धीरे चलाने का मन भी नहीं करने लगेगा, लगेगा यार इतनी महंगी गाड़ी मैंने लिया और अब इस stereo के वजह से आपका जो मज़ा है ना, ध्यान फिर गाड़ी में नहीं आने लगेगा। तो आपको ऐसा stereo लगाना है जो कि आपको मज़ा आए, आपको यूज़ करने में मज़ा आए, सारा कुछ अच्छा होना चाहिए, टच वगैरह अच्छा ना होना चाहिए, कनेक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए, तो आपको वो काम करना है। तो मैंने जो लगाया था blaupunkt का, उसके बारे में मैं अभी आपको बताऊंगा। तो आप यहाँ देख सकते हो मैंने लगाया blaupunkt का stereo 900। आप यहाँ मॉडल नंबर देख सकते हो, यहाँ मॉडल नंबर भी यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर जो कंपनी का नाम है blaupunkt। मैं जब मार्केट गया तो शॉप के ऑनर थे, उन्होंने मुझे बहुत टाइप का stereo दिखाया, लेकिन मैं ये जो चीज़ है ना, किसी का मैं देखा था, उन्होंने लगवाया था और मैंने उसे अच्छी तरह टच वगैरह सारा यूज़ करने के बाद लगा मुझे कि हाँ ये लगवाना मेरे लिए सही है, तो मैं लगवाया। आपको भी यही करना है, अगर आपके घर के आसपास कोई ऐसे हैं जिनके पास गाड़ी है और वो stereo बाहर से लगवाए हैं, तो आप पहले उनके पास जाए, टच वगैरह देख ले कैसा है, कौन से कंपनी का है, उसके बाद ही लगवाए। आप डायरेक्ट अपनी गाड़ी लेकर दुकान चले जाएंगे तो इतना तो श्योर है कि आप लगा के ही आएंगे, क्योंकि दुकान वाले आपको लगा कर ही भेजेंगे, वो आपको ऐसे जाने नहीं देंगे, क्योंकि आपके पास इतना ऑप्शन रख देंगे ना कि वहाँ आपको दिमाग में आपको समझ में नहीं आएगा कि यार करना क्या चाहिए, सब लगेगा कि हाँ ये भी अच्छा है वो भी अच्छा है, आप लगवा लोगे। लगवाने के बाद क्या है कि अगर उसका टच काम नहीं करेगा तो फिर आप सोचोगे कि यार क्या लगवा लिया, और एक बार अगर उसने बॉक्स खोल दी, आपके गाड़ी के डैशबोर्ड में लग गया, तो फिर वो रिटर्न नहीं होने वाला है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो अब हम लोग बात करने वाले हैं मैंने जो stereo लगाया उसके बारे में, और इसका मैं सारा कुछ आपको बताऊंगा, इसमें क्या-क्या आपको फंक्शन मिल जाते हैं, इसका टच कैसा है, इसकी कनेक्टिविटी कैसी है, कितनी जल्दी आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें क्या-क्या मिलता है, एंड्रॉयड मिलता है, apple car play मिलता है, वो किसी ऐप के थ्रू कर सकते हैं या फिर ये सर्टिफाइड है। सर्टिफाइड मतलब क्या होता है वो भी मैं, मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। इसमें आप कितनी तरह का साउंड ले सकते हैं, इससे आउटपुट सभी को कुछ अलग-अलग पसंद होता है, किसी को बेस ज़्यादा पसंद होता है, किसी को पतला आवाज़ ज़्यादा पसंद होता है, तो वो सब हम लोग बात करेंगे। सबसे बड़ी बात कि ये यूज़र फ्रेंडली है या नहीं है, मतलब कि आप जब ड्राइव कर रहे हैं उस समय आप इसे आराम से चला सकते हो या नहीं चला सकते हो, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। इसमें आपको मिलता है certified Apple car play with Android.
इसमें आपको क्या होता है कि आपको अपने आईफोन को या फिर जिनके पास भी एंड्रॉयड फ़ोन है उसको कनेक्ट करने के लिए किसी ऐसे ऐप की ज़रूरत नहीं पड़ती है जो कि आपको बाहर से डाउनलोड करनी पड़े। तो सबसे बड़ा फ़ायदा इसका यही है कि अगर आपने ये stereo लगाया तो इसमें आपको पहले से apple car play और Android Auto दिया हुआ रहेगा, तो आप अपने स्मार्टफोन को आसानी से कनेक्ट कर लोगे। जिसमें ये चीज़ नहीं दिया हुआ रहता है उसमें क्या होता है कि वो लैग करने लगता है कुछ दिनों के बाद, उसमें आपको अलग से एक ऐप डाउनलोड करने की ज़रूरत पड़ती है और उसके थ्रू आप अपने आईफोन को या फिर एंड्रॉयड फ़ोन को कनेक्ट करते हो, जिससे क्या होता है कि कुछ समय के बाद वो लैग करने लगता है, वो फंसने लगता है, फिर आपने जो भी पैसा लगाया वो वेस्ट हो जाता है। तो ये सबसे बड़ी खासियत है कि इसमें सर्टिफाइड apple car play और Android Auto दिया हुआ है। अब हम लोग इसका टच के बारे में बात कर लेते हैं। तो आप टच देख सकते हो, मैं यहाँ टच कर रहा हूँ, आपको टच कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। काफ़ी अच्छा स्मूथ टच है इसका, बहुत मज़ा आएगा। आप इसे टच करोगे तो पता ही नहीं चलेगा कि आप कोई stereo चला रहे हो या कोई टैब चला रहे हो, लगेगा कि आप एक टैब ही यूज़ कर रहे हो, ठीक है। अब मैं यहाँ टच करके भी आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे मैंने फ़ोन लिंक को टच कर लिया, ठीक है, उसके बाद मैंने नेविगेशन को टच कर लिया, ये आप देख लो, ठीक है। और उसके बाद और मैं टच करके आपको दिखा देता हूँ। और यहाँ पर जैसे मैं सेटिंग में चला जाता हूँ तो टच काफ़ी स्मूथ है इसका। और अब मैं आपको बताने वाला हूं कि इसकी कनेक्टिविटी कैसी है, आप अपने स्मार्टफोन को कितनी जल्दी आप इसको कनेक्ट कर सकते हो वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो ये है मेरा कुछ स्मार्टफोन आईफोन, इसको मैं कनेक्ट करके यहाँ दिखाता हूँ कि ये कैसे कनेक्ट हो जाता है। आपको इसको कनेक्ट करने के लिए करना ये है कि आपको अपने फ़ोन का हॉटस्पॉट ऑन करना है और आपको अपने stereo का जो लैन है उसे ऑन करना है, ठीक है, जिसको हम लोग वाईफाई भी बोलते हैं। जैसे ही वहाँ वाईफाई ऑन हुआ और यहाँ मैंने अपना हॉटस्पॉट ऑन कर लिया है। जैसे मैंने हॉटस्पॉट ऑन किया और यहाँ मैं चला जाता हूँ, ठीक है, यहाँ देखता हूँ तो आप यहाँ देखना कितनी जल्दी, आप यहाँ देख सकते हो मैंने आईफोन जस्ट अभी हॉटस्पॉट ऑन ही किया था और ये कनेक्ट भी हो गया है। तो बहुत ही फास्ट कनेक्ट होता है, इसलिए इसकी जो कनेक्टिविटी है ना बहुत अच्छी है, ठीक है। अब मैं यहाँ आपको दिखाने वाला हूँ इसमें इसकी कनेक्ट होने के बाद जो है इसको आप इसमें क्या-क्या यूज़ कर पाएंगे। तो यहाँ मैं पहले से youtube डाउनलोड करके रखा हूँ और यहाँ पे आपको प्ले स्टोर मिल जाता है। प्ले स्टोर में जाकर के आप कुछ भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, कुछ भी, जैसे आप अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप कुछ भी डाउनलोड करते हो यहाँ भी कर सकते हो। मैं यहाँ आपको एक व्हाट्सएप डाउनलोड करके दिखा देता हूँ। आप यहाँ देख सकते हो मैंने व्हाट्सएप में क्लिक किया और मैं यहाँ इंस्टॉल में जाता हूँ। तो ये कितनी जल्दी डाउनलोड हो जाता है वो भी हम लोग यहाँ चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ थर्टी परसेंट हो गया, forty one percent, fifty two percent, sixty percent, sixty six percent, seventy one, seventy five, seventy nine, eighty four, ninety one, 98 और ये 100% हो गया। तो आप इसमें व्हाट्सएप भी चला सकते हो, कुछ भी आप इसमें चला सकते हो जो कि आप अपने स्मार्टफोन में चलाते हो, सेम चीज़ आप इसमें भी चला सकते हो। तो हम लोग अभी बाहर निकलते हैं और ये जब इंस्टॉल हो जाएगा तो उसके बाद मैं आपको ये भी दिखा दूंगा। और फिर मैं आपको youtube चलाकर दिखा देता हूँ कि youtube कितना स्मूथ चलता है। तो ये मैंने अपना youtube खोल लिया है और यहाँ जाने के बाद मैं यहाँ अपने चैनल का नाम सर्च करता हूँ। तो आप अभी गैरेज सर्च किया मैंने, तो यहाँ मैंने अभी गैरेज सर्च किया और यहाँ आप देख सकते हो ये मेरा चैनल है। जो भी चैनल में न्यू है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ। यहाँ देख सकते हो, ठीक है। मैं एक वीडियो चला करके भी दिखा देता हूँ कि ये इसमें वीडियो कैसी चलती है, तो आप यहाँ देख लो।
की ज़रूरत पड़ती है, चाहे आप उसे कंपनी से लगवाए या बाहर से लगवाए, नहीं तो गाड़ी का लुक बहुत ही भद्दा दिखता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मैंने कौन से एसेसरीज कंपनी से लगवाए हैं और कौन से एसेसरीज मैंने बाहर से लगवाए हैं।
तो आपने यहाँ देखा कि youtube भी काफ़ी अच्छा स्मूथ चल रहा है। उसके बाद आप यहाँ कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो, जैसे प्ले स्टोर है, इसमें जा कर के आप कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो। मैंने जो और क्या-क्या डाउनलोड किया मैं आपको दिखा देता हूँ। मैंने गूगल मैप भी डाउनलोड करके रखा है, youtube डाउनलोड करके रखा है और अभी जो मैंने व्हाट्सएप डाउनलोड किया है वो अभी इंस्टॉल हो ही रहा है। तो ये फ़ायदा है आपको अच्छी क्वालिटी का अगर आप stereo लेंगे तो। सो, अब हम लोग बात कर लेते हैं इसमें आप apple car play और Android Auto कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप इसमें अपना स्मार्टफोन कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पास आईफोन है तो आप इस ऐप में जाकर कनेक्ट कीजिए और अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो इसमें जाकर कनेक्ट कीजिए। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अपने आईफोन का bluetooth ऑन करना होगा, जैसे कि मैं कर लेता हूँ। मैंने अपना bluetooth ऑन कर लिया है, ठीक है। और अब मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ कि ये कैसे कनेक्ट होता है, ठीक है। तो अब जैसे मैंने यहाँ देख, देखो, जैसे मैंने यहाँ bluetooth ऑन किया और ये खुद कनेक्ट हो गया। तो इसकी कनेक्टिविटी जो है बहुत ही फास्ट है, मैं आपको बता नहीं सकता इतनी फास्ट है। मैंने खुद नहीं सोचा था कि ये इतना ज़्यादा फास्ट होगी, ठीक है। उसके बाद इसमें आप देख सकते हैं ये जो ऐप्स दिख रहा है ये मेरे स्मार्टफोन का है, मतलब मेरे आईफोन का है। यहाँ मेरा व्हाट्सएप में एक मैसेज आया हुआ है वो भी शो कर रहा। उसके बाद ये जो सारा कुछ है ये मेरे आईफोन का है। इसमें मैं कॉल हिस्ट्री में जाता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो रिसेट में मैं जाऊँगा, कॉन्टैक्ट में जाऊँगा तो यहाँ पर जो भी मेरे कॉन्टैक्ट्स है वो यहाँ पर है। कीपैड में जाऊँगा तो यहाँ से मैं फ़ोन लगा भी सकता हूँ। तो यहाँ पर आपको एक माइक भी मिल जाता है जो कि आप यहाँ से ही फ़ोन लगाकर जहाँ भी फ़ोन लगाओगे उनसे बात कर सकते हो। जैसे मैं कोई नंबर डायल कर देता हूँ, मेरा ही नंबर सेवन नाइन जीरो थ्री वन, इसके बाद जो भी नंबर है आप वो इसमें डायल करके यहाँ से कॉल लगाओगे तो ये जो है डायरेक्ट आपके आईफोन से कॉल चला जाएगा जिस भी पर्सन को आप कॉल लगा रहे हो। तो ये हो गई इसकी कनेक्टिविटी की बात। और अगर आपके पास एंड्रॉयड फ़ोन है तो आपको करना ये है कि आप जैसे मैंने जो apple car play में गया, सेम चीज़ आपको यहाँ पर जानी है और यहाँ पर जाने के बाद पेयर करना है तो ये तुरंत कनेक्ट हो जाएगा। उसके लिए आपको अपने फ़ोन का bluetooth बस ऑन करना है।
सो गाइस, कॉस्टिंग की बात कर ले तो ये stereo मुझे पड़ी है 23,500 की। अलग अलग सिटी में हो सके price थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, लेकिन मैं हूँ झारखंड रांची से, तो हमारे सिटी में इसकी price 23,500 की पड़ी है मुझे। आपके सिटी में कितनी की पड़ रही है कमेंट करके ज़रूर बताएं।
और ओवरऑल जो कंक्लूजन निकल कर यही आता है कि अगर आपका बजट 20 से पच्चीस हज़ार का बीच का है तो आप इसे आसानी से लगाओ। बहुत ही अच्छी stereo है, म्यूज़िक वगैरह सारा कुछ इसमें बहुत अच्छा बजता है, लैग जरा से भी नहीं करती है ये, और बहुत सारा फैसिलिटी इसमें है। जैसे कि मैंने आपको दिखाया है कि आप नेट कनेक्ट करके इसमें youtube वगैरह कुछ भी डाउनलोड कर सकते हो। मैंने इसमें मैप भी डाउनलोड करके आपको दिखाया, व्हाट्सएप भी डाउनलोड करके आपको दिखाया, youtube मैंने पहले से डाउनलोड किया हुआ था, तो सारा कुछ स्मूथली चलता है। और जैसा कि मैंने आपको बताया है कि इसमें सर्टिफाइड apple car play और Android Auto है, तो इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि इसमें आपको लैग नहीं होगा। और जिसमें अगर आपको अलग से और जिसमें अलग से ऐप डाउनलोड करके अगर आप अपना फ़ोन कनेक्ट करते हो तो वो कुछ दिनों के बाद वो लैग करने लगती है। तो सबसे अच्छा बेनिफिट इसका यही है कि ये लैग बिल्कुल ही नहीं करेगी। मुझे लगाए हुए लगभग 15 डेज हो गए हैं और अच्छा खासा ये चल रही है, अभी तक कोई भी दिक्कत इसमें नहीं हुआ है। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं और कमेंट ज़रूर करें। तब तक के लिए धन्यवाद।